बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको उन तमाम परेशानियों का हल बताऊंगी, उन तमाम कामों के बारे में जिनको करते हुए आपका टाइम बहुत ही ज़्यादा वेस्ट होता है। तो आज की इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा ताकि आपको तमाम tips और tricks का पता चल सके। तो चलते हैं हम अपनी टिप नंबर वन की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो प्यारी बहनों, जब भी हम कहीं जाते हैं अपना हैंड बैग लेकर मार्केट जा रहे हैं या किसी के घर, तो कुछ चीज़ें हम लाज़मी अपने साथ ले जाते हैं। जैसे कि हम अपना छोटा सा वॉलेट ले जाते हैं साथ, और इसी तरह से घर की चाबियाँ ले जानी पड़ती हैं, और अगर हम ऐनक वगैरह यूज़ करते हैं तो उसको भी साथ ले जाना पड़ता है। इसके अलावा अगर किसी काम के लिए, ज़रूरी काम के लिए जा रहे हैं, कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, तो वो भी हम अपने हैंड बैग में कैरी करते हैं। इस तरह से मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हमें अपने पर्स में रखनी पड़ती हैं। तो उनको किस तरह से हम एडजस्ट कर सकते हैं, रख सकते हैं कि हमें उसे निकालने में या ले जाने में परेशानी ना हो, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है, जब हम अपने बैग में घर की चाबियां रखते हैं और जब हमें वो निकालनी पड़ती हैं तो बैग में बहुत ज़्यादा सामान होने की वजह से चाबियां हमें नहीं मिलती और हमें बहुत ज़्यादा परेशानी और दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो इसका मैं आपको बेस्ट सलूशन बताऊंगी कि जब भी अपने बैग में चाबियां रखें तो उसके लिए आप एक हमेशा safety pin का यूज़ करें। safety pin के साथ आप इन चाबियों का जो रिंग होता है वो इसमें डाल लें और फिर उसके बाद आपके पर्स के जो अंदर वाली साइड पे कपड़ा लगा होता है इसके साथ आप इसको फ़िक्स करके ठहरा दें। इस तरह से जब आप इन चाबियों को निकालेंगे तो पूरे पर्स में से आपको सामान बाहर नहीं निकालना पड़ेगा। जस्ट आपने safety pin को खोलना है और चाबियों को आप आसानी से निकाल सकती हैं। तो इस तरह से आप अपनी इस परेशानी से बच सकते हैं। बहुत ही कमाल की टिप है। नेक्स्ट टाइम आपने जब भी चाबियों को अपने पर्स में रखना हो तो हमेशा safety pin का ही इस्तेमाल किया करें, इससे आपको ये परेशानी नहीं होगी। नेक्स्ट टिप भी मेरी इसी तरह की है। जब भी हम अपने कोई छोटे पाउच, अगर हमारे पर्स में ज़िप नहीं है तो पैसों के लिए छोटे से पाउच रखने पड़ते हैं, तो उनको रखने के लिए वो भी अक्सर इस तरह से होता है कि हमारा बड़ा अगर बैग है और उसमें अच्छा खासा सामान है तो इस पर्स को ढूंढना भी मुश्किल हो जाता है। जब हम मार्केट में ख़ास तौर पे जाते हैं कोई शॉपिंग करने के लिए और हमें अचानक से अंदर पैसों वाला पर्स निकालना पड़ जाता है तो काफ़ी सारा सामान होता है और दूसरे सामान के गिर जाने का भी डर होता है। तो उसके साथ भी आप यही hack यूज़ कर सकते हैं कि safety pin लगा के उसे पर्स के अंदर वाले कपड़े के साथ उसको फ़िक्स कर दें।
इस तरह से जब आप मार्केट में जाके पैसों के लिए अपना पाउच निकालेंगे तो आपको कतन भी मुश्किल नहीं होगी और आपका बाकी सामान भी सेफ़ रहेगा और आसानी से आप इस पाउच को बाहर निकाल सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की टिप है, आप इसको भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट टिप भी मेरी बहुत ही ख़ास है। समटाइम हमारे पास इस तरह के डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होते हैं जिनको हमने अटैच करना होता है, लेकिन हमारे पास अनफॉर्चुनेटली कोई स्टेपलर अवेलेबल नहीं होता, तो उस टाइम पे भी हम safety pin को इस्तेमाल कर सकते हैं। safety pin से ये डॉक्यूमेंट्स बहुत अच्छी इनकी बाइंडिंग हो जाती है और फिर जब हमने इसको खोलना हो तो भी हम इसे आसानी से खोल सकते हैं। तो अगर कभी आपके पास स्टेपलर अवेलेबल नहीं है तो आप इस तरह से safety pin से ही अपने डॉक्यूमेंट्स को बाइंड करके रख सकती हैं। बहुत ही कमाल की टिप है, इस टिप को भी लाजमी ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी tips अच्छी लग रही हैं तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। नेक्स्ट टिप मेरी चार्जर के बारे में है। आजकल हर शख्स मोबाइल यूज़ करता है और मोबाइल की चार्जिंग के लिए हमें चार्जर हमेशा अपने साथ ही रखना पड़ता है और जब हम इसे अपने पर्स में रखते हैं तो ये अच्छी खासी स्पेस लेता है और इधर उधर फैला रहता है। तो उसके लिए करना क्या है, आपने चार्जर से वायर को अलग करके इस तरह से इसको आप लपेट लें और फिर उसको आप safety pin की मदद से बाइंड कर लें। तो बहुत अच्छे तरीके से ये सेफ़ हो जाएगी और खुलेगी भी नहीं और आपके पर्स में जगह भी ज़्यादा नहीं लेगी। तो इस तरह से आसानी से आप अपने चार्जर को जहाँ मर्ज़ी चाहें लेके जा सकते हैं। पर्स में भी आपके सेफ़ रहेगा और जब भी आप चार्जर को निकालना चाहेंगे तो बहुत आसानी से आप इसको अपने पर्स से निकाल भी सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की टिप है, इस टिप को भी आप लाजमी ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी tips अच्छी लग रही हैं तो एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी इस तरह के बटन्स को लेके। अक्सर लेडीज़ जब स्टिचिंग करती हैं तो कपड़ों को ऊपर इस तरह से हम बटन भी लगाते हैं, तो अक्सर ऐसा होता है कि हमारे पास जो बटन पड़े होते हैं गुम हो जाते हैं और मिलते नहीं हैं। तो आप इस तरह के बटन्स को भी सेव करने के लिए safety pin का इस्तेमाल कर सकती हैं। safety pin में आप इस तरह से बटन को फिक्स करके रख लें और जब आपने यूज़ करना हो तो आसानी से आपको तमाम बटन एक ही जगह पे मिल जाएंगे, तो कोई भी किसी भी किस्म की दिक्कत आपको नहीं होगी। नेक्स्ट टिप है मेरी उन लेडीज़ के लिए जो अबाया लेती हैं और साथ स्कार्फ लेती हैं। तो स्कार्फ को हमने पहनने के लिए अक्सर safety pin को यूज़ करना होता है और safety pin अक्सर ही ऐसा होता है कि हमारे इन दुपट्टों में फंस जाती है, उलझ जाती है बुरे तरीके से और इसके धागे निकलने लग जाते हैं, तो बहुत ही परेशानी होती है और हमारा स्कार्फ जो है वो भी ख़राब हो जाता है।
तो इस तरह की अगर आपको भी मुश्किल पेश आ रही है तो उसका एक आसान सा सलूशन है। आप इस तरह से कोई भी मोती ले लें, घर पे इस तरह के अक्सर पड़े होते हैं हमारे पास। safety pin के अंदर आप इसको लगा लें और फिर जब आप इस तरह से इसको अपनी safety pin को स्कार्फ में लगाएंगे तो आपका स्कार्फ बिल्कुल भी नहीं फटेगा और बिल्कुल नए जैसा रहेगा। तो आज के बाद जब भी आपने safety pin का इस्तेमाल करना हो किसी भी कपड़े पे, तो इस किस्म के मोती आप यूज़ कर लिया करें। छोटे बड़े साइज़ वो आप पे डिपेंड करता है किस तरह का आप लगाना चाहते हैं, लेकिन ये यूज़ करने से आपका स्कार्फ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो है ना कितने काम की टिप। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी इस तरह की पैंट्स को लेकर। हम बच्चों के लिए अक्सर पैंट बड़ी ही लेके आते हैं क्योंकि बच्चे ग्रोइंग एज में होते हैं और उनकी पैंट्स जो हैं या उनका ड्रेस बहुत जल्दी उनको छोटा हो जाता है। तो इसमें अक्सर उनकी वेस्ट का इशू आता है। जब हम बच्चों को पैंट पहनाते हैं तो अक्सर वो खुली होती हैं, तो पहनने में बड़ी मुश्किल होती है और बेल्ट भी लगानी पड़ती है। तो अगर कभी आप बच्चे को इस तरह के पैंट पहना रहे हैं और वो खुली है उसको, तो उसके लिए एक बेस्ट सलूशन ये है कि आपने पैंट पे इस तरह के छोटे से हुक लगे होते हैं इसको ग्रिप करने के लिए। तो इसको आपने सेव करने के लिए अगर आप पास ये क्लिप नहीं है साथ लगा हुआ तो आप safety pin का इस्तेमाल कर सकती हैं। safety pin लगा के आप यहाँ पे इस क्लिप को अटैच करेंगी तो पैंट की जो वेस्ट है वो आप कम कर सकती हैं। तो आसानी से अपने बच्चे को पैंट पहना सकती हैं इस टिप को ट्राई करके। तो व्यूअर्स, अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है और आपने इसे कुछ भी अच्छा सा सीखा है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम पे मिलता रहे। और अगर आप मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आपका बेहद शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।